क्या रनबीर कपूर से शादी करेंगी आलिया ये है आलिया का जवाब आलिया भट अब रनबीर कपूर से जुड़े सवालों का जवाब देकर ठक चुकी हैं अब वे इन सवालों का जवाब कुछ इस तरहें दे रही है पिछले साल बलेवड में दो बड़ी शादियां हुई हैं और आलिया मान रही हैं कि अब लोगों को कुछ दिनों तक किसी भी सेलिब्रिटी से उनकी शादी के बारे में नहीं पूछना चाहिए हाल ही में जबालिया से उनकी शादी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि लोगों को अब थोड़ा ब्रेक लेना चाहिए पिछले साल बॉलिवर्ट से दो खूबसूरत शादियां हुई हैं मुझे लगता है कि अब हमें थोड़ा चिल करना चाहिए, फिल्मों में काम करना चाहिए और बाकी चीजें बाद में देखनी चाहिए बता दें कि पिछले लंबे समय से इस बात को लेकर चाहिए हैं कि आलिया भट और रनबीर कपूर अब जल्द ही शादी के बंधन में बंध जाएंगे चूंकि दोनों के परिवार वालों ने इस प्रिष्टे पर अपनी सहमती दे दी है माना जा रहा था कि नीतू कपूर चाहती है कि दोनों कम से कम सगाई कर ले लेकिन दोनों ने ही अपनी तरफ से अभी तक कोई रजामंदी नहीं दी है कहा यह भी जा रहा है कि रनबीर ने आलिया को अपने फैमिली वार्ट सप ग्रूप में भी शामिल कर लिया है पिछले दिनों रनबीर कपूर जब विदेश में थे अपने पापा रिशी कपूर के इलाज के लिए उस वक्त भी रनबीर कपूर के परिवार के साथ हर तस्वीर में आलिया भट नजर आ रही थी दोनों यूयोर्क में भी साथ साथ ही शौपिंग करते हुए भी नजर आये थे तो आलिया की बातों से फिल हाल यहा लग रहा है कि दीपिकार रनबीर और प्रियंका की शादी के बाद विहा भी अपनी शादी में वक्त लेंगी फिल्मों की बात करें तो आलिया और रनबीर फिल्म भरास्तर में नजर आने वाले हैं जिसका निर्देश नयान मुखर जी कर रहे हैं इस फिल्म में अमिता बच्चन की भी अहम भूमिका है